नमस्कार दोस्तों, welcome back to current xpress. I hope आप सब सही होंगे एंड जहां भी होंगे हमें तो याद रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं एक और टॉपिक, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है बिकॉज आप देख रहे होंगे g20 के बारे में। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट थी, प्लीज़ चैनल को like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। एक एक कंपाइलेशन वीडियो है, आपको पूरी समरी एक ही वीडियो में, ताकि आपको कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े। g20 या फिर ग्रुप ऑफ 20 की बात करूँ तो इसमें 19 कंट्रीज और एक यूरोपियन यूनियन आती है। अगर मैं बात करूं तो ये किसके बारे में बात करते हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के बारे में बात करते हैं, क्लाइमेट चेंज को कैसे रोका जाए इसके बारे में बात करते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे अचीव करी जाए इसके बारे में बात करते हैं। अगर मैं g20 के बारे में फैक्ट बताऊं ना, 85% ऑफ जो मतलब कि क्या है कि वर्ल्ड इकोनॉमी है ना, इसको रिप्रेजेंट करते हैं, 75% ऑफ वर्ल्ड ट्रेड को रिप्रेजेंट करते हैं, 66% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर मैं आपको एक और फैक्ट बताऊं, इंडिया को ना 2021 वाली होस्ट करनी थी, लेकिन इंडिया ने रिक्वेस्ट किया किसके साथ, इटली के साथ, इंडोनेशिया के साथ। इटली को बोला आप 2021 वाली कर लो, इंडोनेशिया को बोला आप 2022 वाली कर लो, और इंडिया ने होस्ट करी 2023 वाली, और काफ़ी सक्सेसफुल समिट जो है ये रही है। चलिए नेक्स्ट आपको फैक्ट बताता हूँ इसके बारे में। कब ये बना, 1998 में बना। फर्स्ट मीटिंग कब हुई, 2008 के अंदर हुई। एंड इसका जो हेडक्वार्टर है वो मैक्सिको कनकन में है। असली में ना मैक्सिको को मैक्सिको नहीं बोला जाता, मेहिको बोला जाता है। g20 2023 कहाँ पर हुई है, इंडिया में हुई है। 2022 की कहाँ पर हुई थी, इंडोनेशिया में हुई थी। 2024 की कहाँ पर होगी, वो होगी ब्राज़ील के अंदर। ये एटीन्थ एडिशन की जो है ना वो समिट है। लोगो क्या था इसका, लोटस था। होस्ट सिटी कौन था, दिल्ली था। थीम क्या था, one earth one family one future, या फिर हम बोल सकते हैं वासुदेव कुटुंबकम, है ना। अगर मैं बात करूं g20 शेरपा कौन थे 2023 के, वो है अमिताभ कांत, ठीक है। आइए जानते हैं कि g20 के अंदर कितने मेंबर हैं, नाम क्या क्या है उनके। चलिए स्टार्ट करते हैं। g20 के अंदर जर्मनी है, यूएसए है, रशिया है, यूके है, इंडिया है, सऊदी अरेबिया है, इंडोनेशिया है, टर्की है, ऑस्ट्रेलिया है, अर्जेंटीना है, ब्राज़ील है, साउथ कोरिया है, साउथ अफ्रीका है, कनाडा है, फ्रांस है, चाइना है, इटली है, मैक्सिको है, यूरोपियन यूनियन है। अगर मैं ट्रिक की बात करूं तो इसकी ट्रिक क्या होती है, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में, ठीक है ना। सिक्स एजेंडा जो कि g20 मीटिंग के दौरान फॉलो किया जाता है वो है green development, climate finance and life. Second agenda है accelerated inclusive and resilient growth. Third agenda है accelerating progress on SDG. Fourth agenda है technological transformation and digital public infrastructure. Fifth agenda है multilateral institution for the twenty first century and six agenda जो है वुमेन लेड डेवलपमेंट है। अब ये देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें न्यूज़ में रही है। सबसे पहली जो चीज़ न्यूज़ में रही है वो रही है g20 environment and climate sustainability working group meeting. ये कहाँ पर हुई है, कर्नाटका बेंगलुरु के अंदर। जी दूसरी रही है g20 energy transition working group meeting under India's presidency, ये कहाँ पर हुई है, बेंगलुरु के अंदर हुई है ये भी।
Sustainable finance working group meeting ये कहाँ पर हुई है? गुवाहाटी असम के अंदर हुई है। G twenty finance and central bank deputies meeting ये कहाँ पर हुई है? ये हुई है बेंगलुरु, ये भी बेंगलुरु में हुई है। एक है state hosted B twenty meeting under India's G twenty presidency, ये कहाँ पर हुई है? गंगटोक सिक्किम में हुई है, ठीक है ना। रशिया के व्लादिमीर जो पुतिन प्रेसिडेंट है ना और चाइना के शी जिनपिंग है, उन्होंने ये मीटिंग को अटेंड करने से मना कर दिया। सिंपल सी बात कि हम इस बारी जो सबमिट हुई है ना उसको हम अटेंड नहीं करेंगे। एंड इसके बाद अमिताभ कांत जो कि g20 के शेरपा हैं अब की बार के, उन्होंने बोला कि जो दिल्ली डेक्लेरेशन है वो 100% कंसेंसस के साथ सबने अडॉप्ट कर लिया है। एंड न्यू दिल्ली जो डेक्लेरेशन है ना उसके अंदर 5 की एजेंडा पर फोकस किया गया, strong sustainable balance and inclusive growth के ऊपर, एक्सेलरेटिंग प्रोग्रेस ऑन एसडीजीज के ऊपर, green development pact for sustainable future के ऊपर, multilateral institution for twenty first century के ऊपर एंड री इनोवेगरेटिंग मल्टीलेटरलिज्म के ऊपर जो है फोकस किया गया, ठीक है ना। अब ना और भी बहुत सारी चीज़ें रही हैं जो न्यूज़ में, जैसे कि अफ्रीकन यूनियन को पार्ट बनाना, इंडिया ने क्या किया ना, अफ्रीकन यूनियन को पार्ट बना लिया, जो कि बहुत बढ़िया बात है, क्योंकि ना अफ्रीका अगर हम नेग्लेक्टेड छोड़ देंगे, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को नेग्लेक्टेड छोड़ देंगे तो कैसे चलेगा, बिकॉज इंडिया अपने आप को रिप्रेजेंट करता है as a leader of the global south, है ना। अच्छा, पहली बात तो ये समझो कि ग्लोबल साउथ का मतलब क्या होता है। ग्लोबल साउथ का मतलब ये नहीं है कि ऐसी कंट्री जो कि साउथ में है, इसका मतलब ये है कि जो कि डेवलप नहीं हो पाई है, ग्लोबल साउथ का मतलब ये होता है, ठीक है ना। सो लीस्ट डेवलप्ड कॉन्टिनेंट कौन सा है? अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। तो इसी कारण से इंडिया ने बोला कि एक अफ्रीकन यूनियन है, ठीक है ना, इसको ना क्या करते हैं, g20 का मेंबर बना लेते हैं, यानी कि G twenty will become G twenty one, ठीक है ना। नेक्स्ट इज इंडिया के जो पीएम है ना वो बायलेटरल मीटिंग रखते हैं किसके साथ? यूके के पीएम के साथ, नाम क्या है? ऋषि सुनक, ठीक है ना। क्योंकि इंडिया और यूके जो नज़दीक आ रहे हैं, क्योंकि यूके को लग रहा है कि इंडिया एक ना डेवलपिंग स्पोर्ट है, ब्राइट स्पोर्ट है, है ना, तो क्यों ना इंडिया के करीब आया जाए और अपना सामान इंडिया को बेचा जाए, क्यों? क्योंकि इंडिया की जो इंटरनल पावर है ना बहुत बढ़िया है। हमारे यहाँ अभी भी रिसेशन नहीं है, बाकी यूरोप के अंदर, जर्मनी के अंदर वहाँ पर रिसेशन चल रहा है, लेकिन इंडिया के अंदर रिसेशन का नामो निशान नहीं है। इसके बाद मैं क्या बोलूँगा कि g20 डिक्लेरेशन जो है आपको पता ही चल गया कि वो अडोप्ट कर लिया गया हंड्रेड परसेंट कंसेंसस के साथ। अच्छा, रशिया यूक्रेन वार के ऊपर ना इंडिया ने ये दिखाया कि इंडिया की डिप्लोमेसी टॉप लेवल है, टॉप नोच है ना। एस जयशंकर को कुडोस, ठीक है ना, उनके लिए क्लैप तो बचता है, सिंपल सी बात, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि जहां पर इंडोनेशिया समिट हुई, बाली समिट हुई, वहां पर ना 40 प्लस टाइम्स यूक्रेन का मेंशन किया गया, लेकिन इंडिया की ये जो इस मीटिंग के अंदर सिर्फ 4 टाइम यूक्रेन का मेंशन किया गया और रशिया को बिल्कुल कंडेम, रशिया का नाम तक नहीं आया उनके कंडेमेशन के अंदर, ठीक है ना। तो रशिया को इस बात से खुश होना चाहिए कि इंडिया ने अपनी दोस्ती भरपूर निभाई है रशिया के साथ, बिकॉज रशिया का डायरेक्टली नाम नहीं आया है डॉक्यूमेंट के अंदर कि हाँ भाई रशिया का इसके अंदर क्या है कि भाई रशिया ने तो ज़बरदस्ती ये किया है कि तो रशिया को थोड़ा सा अप्लोज देना चाहिए इंडिया को, ठीक है ना। नेक्स्ट इज अभी क्या है कि मीटिंग के अंदर क्या है कि अनाउंस क्या हुआ है, ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस जो है वो अनाउंस किया गया है। सिंपल सी बात आपको ये भी पता होना चाहिए, ठीक है ना। एक है ना एक मेगा रेल एंड, अ, जो शिपिंग कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट है जिसका नाम रखा गया है इंडिया मिडल ईस्ट यूरो, अ, जो यूरोप है ना इकोनॉमिक कॉरिडोर, इसका नाम ये रखा गया है, ठीक है ना। एंड इसके बाद ना एक और बात रखी गई कि डब्ल्यू टी ओ है ना उसके अंदर रिफॉर्म चाहिए। रिफॉर्म किस बात का चाहिए कि एक फंक्शनल डिस्प्यूट सेटलमेंट सिस्टम 2024 तक जो है ना वो बना देना चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक है ना। और एक और बात और रखी गई, सिंपल सी बात क्या है कि president of Bharat, prime minister of Bharat, यहां पर दिखाया गया कि जो भारत है ना वो क्या है, वो एक सिविलाइजेशन और ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन है भैया, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड ये भी दिखाया गया कि भारत के पास जो फसल है ना, मिलेट्स है, मिलेट्स की विविधता है। तो यहाँ पे एक चीज़ दिखाया गया है, आई ए आर आई एक इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पर रंगोली बनाई गई, वहाँ पे रंगोली बनाई गई एक थीम के ऊपर, हार्मनी ऑफ हार्वेस्ट, सिंपल सी बात, ठीक है ना। वहाँ पे दिखाया गया कि इंडिया के पास इतनी रिच वैरायटीज़ है मिलेट की और इतने हेल्दी हैं। इनफैक्ट जो लंच करवाया गया, डिनर करवाया गया, उसके अंदर मिलेट्स को जो है ना इंक्लूड किया गया ताकि ये दिखाया जा सके मिलेट की इंपॉर्टेंस क्या है भारत के अंदर। एंड इनफैक्ट हम क्या सीख सकते हैं, पूरा वर्ल्ड क्या सीख सकता है, ताकि अगर हम मिलेट को कंज्यूम करेंगे हम हेल्दी भी रहेंगे और थोड़ा सा इन्वायरमेंट के ऊपर स्ट्रेस भी हम कम डालेंगे, ठीक है ना। इसके बाद क्या है कि एक और बात बोली गई कि कोयल को हमें कम यूज़ करना चाहिए, सिंपल सी बात, ठीक ना। एंड एक और बात, चाइना को टारगेट किया गया ये बोलकर कि sovereignty, integrity of the nation should be maintain and किसी भी देश को हावी नहीं होना चाहिए दूसरे देश के ऊपर, सिंपल सी बात। एक इंटरनेशनल लॉ एंड ऑर्डर के तहत जो है ना सबको बिहेव करना चाहिए, है ना। तो इंडिया ने टारगेट कर दिया चाइना को और ये बता दिया कि देखो जो आप ताइवान के साथ कर रहे हो, जो आप इंडिया के साथ कर रहे हो, अरुणाचल प्रदेश के अंदर, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर, पाकिस्तान को बता दिया कि भाई जो है ना जो ये टेररिज्म आप फैला रहे हो ना, ये बात जो है बिल्कुल गलत है, कोई इसको अडोप्ट नहीं करे। और क्या रहा न्यूज़ में कि जो यूरोपियन यूनियन की जो प्रेसिडेंट है ना, जिनका नाम क्या है कि उर्सुला वॉन देर लेन, उन्होंने क्या बोला, एक कंसेप्ट दिया ग्लोबल कार्बन प्राइसिंग का कंसेप्ट दिया। उन्होंने बोला कि हमको ना सिंपल सी बात एक कार्बन की ना प्राइसिंग करनी चाहिए, सिंपल सी बात, ताकि जो नेशन है ना वो कम से कम कार्बन जो है वो रिलीज कर सके, सिंपल सी बात, ठीक है ना। एंड आपने ना फोटोज़ के पीछे एक तो नालंदा यूनिवर्सिटी देखी होगी, ठीक है ना, पीएम के पीछे पीएम वेलकम कर रहे हैं, प्रेसिडेंट वेलकम कर रहे हैं, तो उनके पीछे एक तो नालंदा की यूनिवर्सिटी, अ, की जो पिक्स देखी होंगी, एंड पीछे जो है ना कोणार्क का व्हील देखा होगा। तो कोणार्क का व्हील कब बना था? थर्टीन सेंचुरी में बना था। किसने बनाया था? किंग नरसिम्हा देवा ने बनाया था, वो भी प्रथम ने बनाया था। एंड कितने स्पोक्स हैं उसके अंदर? 24 स्पोक्स है, आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये सब रहा था g20 के अंदर न्यूज़ के अंदर, ये था हाईलाइट समरी, जो भी आपको कहना वो कह लो इसको। हमने एक वीडियो के अंदर कंपाइल करके आपको दे दिया है। आई होप आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। पीयूष ठाकुर साइनिंग ऑफ, जय हिंद जय भारत। देखते रहिए Current Xpress, आपका ही चैनल है, और like Share Subscribe करना मत भूले, क्योंकि मेक इट लार्ज ना, because it is your channel.